नमस्कार, स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे इस YouTube channel C U E T B H U study capital पर। Allahabad University यानी AU के 2022 के बीए का कट ऑफ आ चुका है, पहला कट ऑफ। ये ऑफिशियल अपडेट आप सभी के लिए। अभी मैं इस वीडियो में आपको कट ऑफ बताऊंगा, काउंसलिंग के स्टेप्स बताऊंगा जो नोटिस में लिखा जा रहा है, और साथ ही साथ काउंसलिंग के समय में क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कब से काउंसलिंग शुरू हो रही है, वो सारी चीज़ें यानी इलाहाबाद विश्वविद्यालय की काउंसलिंग से रिलेटेड एक डिटेल वीडियो होगा ये, इसलिए इस कंप्लीट वीडियो को देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से मैं आपको सारे डिटेल्स देता हूं। जो लोग हमारे इस चैनल पर नया विजिट कर रहे होंगे, हमारा कोई पहला वीडियो यदि आप देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि कट ऑफ के बाद काउंसलिंग के बहुत सारे प्रोसेस होंगे, काउंसलिंग के बहुत सारे स्टेप्स होंगे, उन सारे स्टेप्स को स्टेप बाय स्टेप, प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप समझने के लिए चैनल को सब्सक्राइब किए रहेगा, बेल आइकन लगातार अपडेट्स पाने के लिए। तो चलिए देखते हैं नोटिस को और उसके बाद आपसे डिटेल में बातचीत करते हैं, पूरी बात आपको डिटेल में पूरा आपको डिटेल बताते हैं कि Allahabad University का कट ऑफ क्या है, काउंसलिंग का प्रोसेस क्या है, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टेप बाय स्टेप बात करते हैं। सबसे पहले कट ऑफ पर और काउंसलिंग कब से शुरू हो रही है उस पर बात करते हैं, फिर उसके बाद डॉक्यूमेंट्स पर बात करते हैं। ये आपकी स्क्रीन पर जो मैं नोटिस दिखा रहा हूँ, ये नोटिस मैंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से डाउनलोड किया है। ऊपर क्या लिखा जा रहा है पढ़िए, University of Allahabad BA counselling schedule 2022 and 23। इसमें बताया जा रहा है, पूरी नोटिस को जब आप पढ़ेंगे, the online counselling and admission for the under graduate course BA of University of Allahabad will start from November 11 2022, यानी 11 नवंबर से आपकी काउंसलिंग शुरू होगी। काउंसलिंग के लिए जो वेबसाइट है वो है W W W dot A double L D U N I V dot A C dot in. इस वेबसाइट पर जाकर के आपको रजिस्ट्रेशन करना है अपने काउंसलिंग के लिए, जो कि 11 नवंबर से शुरू हो रही है। बात करें कि 11 नवंबर से किसकी काउंसलिंग शुरू होगी, तो अभी सिर्फ पहला कट ऑफ दिया गया है वो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, यानी जनरल कैटेगरी के लिए, जिसमें सभी लोग काउंट हो सकते हैं, यानी जिसके भी मार्क्स 734 यानी 734 से ऊपर हैं। यदि आपके मार्क्स बीए में इलाहाबाद विश्वविद्यालय के लिए 900 में जो मार्क्स आपका काउंट किया जाता है, उसमें यदि आपके 734 से ऊपर मार्क्स हैं तो आप पहले राउंड की काउंसलिंग कराएंगे 11 नवंबर से। हम नोटिस के अगले स्टेप पर चलते हैं, देखते हैं कि कब तक ये प्रोसेस चलेगा, कब फी पेमेंट करना है, उसके बाद डॉक्यूमेंट्स वाली लिस्ट जानते हैं कि काउंसलिंग के समय क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो चलिए जानते हैं कि डेट कब से कब तक होगा, कब से कब तक का प्रोसेस होगा। तो अब अगली नोटिस में जो आपकी स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, ये नोटिस बहुत ही आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है कि इसमें अगर डेट छूटा, जो डेट दिया हुआ है, अगर, अगर उस डेट पर आप काउंसलिंग नहीं कराते हैं, यदि वो डेट बीत जाती है तो आपके मार्क्स अधिक होने के बाद भी आपके एडमिशन की संभावना खत्म हो जाएगी। इसलिए डेट को ध्यान में रखिएगा और मैंने इसीलिए कहा है चैनल को सब्सक्राइब किए रहिएगा लगातार अपडेट्स के लिए, इसी प्रकार के अपडेट्स के लिए। 11 नवंबर से काउंसलिंग का प्रोसेस शुरू होगा। यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का समय होगा वो 11 नवंबर से लेकर के 12 नवंबर के बीच होगा, यानी 11 नवंबर सुबह 9 बजे पोर्टल खुलेगा और 12 नवंबर दिन में 11:30 बजे तक पोर्टल खुला रहेगा।
आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आपका वेरिफिकेशन जो होगा उसके होने के बाद आपको जो फीस सबमिशन की डेट होगी वो होगी 12 नवंबर से लेकर के 13 नवंबर के शाम पाँच बजे तक। तो ध्यान रखिएगा कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय में बीए में जिनको एडमिशन लेना है सात सौ चौंतीस से मार्क्स ऊपर हैं, तो 11 से लेकर के 13 नवंबर के बीच में पूरा एक्टिव रहेंगे, जिसमें आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, फीस सबमिट करनी है। अब बात करते हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्योंकि आप सभी का जब काउंसलिंग होगा तो सबसे पहले क्या लगेगा, डॉक्यूमेंट्स। तो देखते हैं कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। तो मैं आपके सामने एक एक ऑफिशियल डिटेल पहुंचा रहा हूं। अब आपके सामने मैं डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट भी इसी वीडियो में बता रहा हूं कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। टोटल 10 डॉक्यूमेंट्स लिखा है इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने अपने नोटिस में। पहला है original admit card and score card, यानी आपका जो एडमिट कार्ड और स्कोर कार्ड जो आया है आपके रिजल्ट के बाद उसका स्कैंड कॉपी। उसके बाद आपके मार्कशीट जो क्लास टेंथ का मार्कशीट है और सर्टिफिकेट है उसका स्कैंड कॉपी, मार्कशीट और सर्टिफिकेट क्लास ट्वेल्थ का लगेगा। आपका टीसी लगेगा यानी ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट। अंडरटेकिंग, अगर यदि आपका गैप ईयर है तो आपको एक अंडरटेकिंग भरना होगा जो कि आपको पोर्टल पर भी मिलेगा या फिर जो भी उसका प्रोसेस होगा पोर्टल खुलने के बाद पता चलेगा। जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, यदि आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते होंगे, E W S, O B C, S C, S C, उनके लिए लगेगा। उसके बाद आपके आधार कार्ड का कॉपी लगेगा। उसके बाद आपका एंटी रैगिंग का अंडरटेकिंग लगेगा। ऐसे कुल 10 डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपके लगने वाले हैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय की काउंसलिंग में। तो ये आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट वीडियो रहा और अभी कुछ देर पहले ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय की तरफ से अपडेट किया गया और हमने तुरंत आपको अपडेट कर दिया। अभी आज 9 तारीख है और 11 तारीख से 9 तारीख से लेकर के 11 तारीख के बीच में और 11 तारीख के बाद भी लगातार अपडेट्स आती रहेंगी, तो उन अपडेट्स को आप सभी लेते रहिएगा हमारे इस चैनल पर। एक्टिव आप सभी रहिएगा। जो लोग एक्टिव नहीं रहेंगे उनके एडमिशन छूटने की पूरी संभावना रहती है। ये पिछले हम लोगों के लगातार जो अनुभव हैं पिछले वर्षों में वो बताते हैं। साथ ही साथ जिनका इस सात सौ चौंतीस से मार्क्स कम है, अगर वो भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो अभी ये पहले राउंड का कट ऑफ है, फिर अभी जनरल कैटेगरी का भी कट ऑफ डाउन होगा और कैटेगरी वाइज भी कट ऑफ आएगा। तो वो जितने भी कट ऑफ्स आते रहेंगे हम एक एक कट ऑफ आपको अपडेट करते हैं, तो इसको आगे आने वाले समय में भी वीडियोस देते रहेंगे आपको। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में बताएं यदि आपकी कोई क्वेरी है या फिर वीडियो कैसा लगा है ये भी कमेंट बॉक्स में बताएं। Thank you very much.